मुझे मौप से कोई डड़ नहीं लगता लेकिन मुझे मटने की भी कोई जन्दी नहीं है क्योंकि मटने से पहले जिन्दगी में बहुत कुछ करना बागी है ऐसा कहना है महान और अद्वुत वैंक्याविक रिश्टीफन वापकिन लगता जिसके सरीर का कोई भी अंकाम नहीं करता वो चल नहीं सकते वो बोल नहीं सकते वो कुछ कर नहीं सकते लेकिन फिर भी जीना चाहते है श्टीफन का कहना है कि मृत्व तो निश्चित हैं लेकिन जन्द और मृत्व के बीच कैसे जीना चाहते हैं वह हमपर मेर मेर पिरते हैं। चाहे जिंदगी जितने भी कठिल हो आप हमेसा कुछ न कुछ कर सकते हैं। और सफल हो सकते हैं। इस्टीफन का जन आठ जन्मरी 1942 में इंग्लैंड के आक्सपोर्ट सार्ड में पर था। जब इस्टीफन होकिंस सा जन्म हो उस समय दूसरा भी स्यूत जन्मरी थी। इस्टीफन होकिंस के माता पिता लंदन की हाई-डेट सिटी में रखे थी। जहां पर अक्से बंबारी हुआ गड़ती थी। जिसकी बज़ा से वह अपने पुत्र के जन्म के लिए होक्सपोर्ट चले रहे। जहां पर सुरच्छी दूरूप से इस्टीफन होकिंस का जन्म उसका। बच्पन से यह होकिंस बहुत ही एंट्रिजेंट थी। उनके पिता, डॉक्टर और मा एक हाउस्वाय थी। इस्टीफन की बुद्धी का परचय किसी बात से लगाया जा सकता है कि बच्पन में लोग उन्हें आइश्टिंग करकर पकारती थी। उन्हें कड़ित में बहुत गिलजस्पी थी। यहां तक कि उन्हें पुराने एलिक्ट्रानेक स्कूप करनों से कंप्यूटर बन दिया थी। सत्रह वर्ष की उपर में उन्हें आक्सपोर्ट युनिवर्सिटी में प्रवेश्ट ले लिया। आक्सपोर्ट में पढ़ाई के दौरान उन्हें अपने दैनिक कारियों को करने में थोड़ी दिक गताने लगी थी। एक बार पीश्टिफन छुट्टिया मनाने के लिए अपने घर पर आये हुए थे। तभी सीड़ों से उदरते समय वो बेहोत होने और नीचे के गए। सुरू में तो सभी ने कबजोरी मात्त समझकर जादे ध्यान नहीं थिया। लेकिन बार बार इसी तरह के बहुत से अलग-अलग प्रॉप्लम को पूरने के बाद चार्च करवाया तो पता चला कि उन्हें कभी न ठीक होने वाली बिमारी है। इसका नाम गुरान मुर्टार्ट डिजीस का। इस बिमारी में मास्पेजियों को निरंद्रत करने वाले सारी नसी धीरे-धीरे काम करना बंद कर देती है। जिससे सरीर अपक हो जाता है और पूरे अंग काम करना बंद कर देती है। डॉक्टर का कहना था कि इस्टिटुन अब सिर्फ दो वर्ज और जी सकते हैं। इस्टिटुन को भी इस बात से बड़ा सत्मा होता। लेकिन उन्होंने कहा उन्हें ऐसे नहीं मर सकता। उजी जीवन में बहुत कुछ करना तो अभी बाती है। इस्टिटुन ने अपने बिमारी को दरकिनार कर तुरंथ अपने वैग्यानिक जीवन का सफर स्रूप दिया। और अपने आपको पूरी दर विग्यान को समाप्ध करती है। दीरे दीरे उनके ख्यात पूरी दुनिया में पहले लिए। उन्होंने अपनी बिमारी को एक बर्दान के रुपी समय लिया थी। लेकिन वही दूसरी तरफ उनका सरीर भी उनका साथ छोटता चले रहा थी। दीरे दीरे उनका बाया हिस्सा पूरा काम करना बंद करती है। बिमारी बढ़ने पर उन्हें फील चेयर का सहारा लेना पुड़ा। उनकी ये चेयर एक कंप्यूटर के साथ बन लिया है। जो उनकी सर, उनकी आपों और उनकी हाथों के कंपन से बता लगा लेती है। ति क्या बूला चाहिए। धीरे धीरे इस्टिफन का पूरा सरीर काम करना बंद करती है। लेकिन उस बिमारी में एक प्लस पॉइंट भी था कि इस बिमारी से इस्टिफन सिर्फ सार्लिक रूप से अपंग हो रहे थे। ना कि मांसी रूप से। उसके बाद लोग यूँ ही देखते चले गए। और हॉकिंग्स मौत को मात बे मात दे रहे थे। उन्होंने ब्लैक फोल का कॉंसेट और हॉकिंग रेडियस का महान विचार दुनिया को दिया। उन्होंने अपने विचारों को और सरभ वहसा में समझाने के लिए एक किताब लिखे और प्रीप हश्ट्री ऑफ टाइम। जिसने दुनिया भर के विज्ञान जगत में तहलका मचा दिये। दुस्तों, इस्टिफन हॉकिंग्स एक ऐसा नाम है जिन्होंने सार्णे ग्रूप से विखलान होले के बावजूत अपने आपने विश्वास के बल पर विश्व का सबसे अनुठा वैग्यानिक बनकर दिखाए। जो विश्वा में ना केवल अधभुत लोगों बलकि समाने लोगों पे लिए बेड़ा बने। आपका वहमूली समय देने के लिए बहुत बहुत थोने हैं। इस वीडियो को लाइक करके आप उमारा मनुवर बढ़ा सकते हैं। मैं हर रोज एक नई इस प्रिसनल और मोटिवेशनल वीडियो के साथ आता हूँ। दूस्तों अगर आप उमारे वीडियो को मिस्त नहीं करना चाहते हैं। तो प्रिप्या चैनल को सिस्ट्राइब करें। आप को यह कहानी कैसे लगी हमें कमेंट करके चाहते हैं।